इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। बीटा बेस्ट XL XL 50 टैबलेट बीटा ब्लॉकर नामक दवाओं के समूह से संबंधित है इसका इस्तेमाल high blood pressure यानि की hypertension एंजाइना यानि की हृदे संबंधित सीने में दर्ड और अनियमित हृदे रिदम यानि की हृदे की धरकन में अनियमिता यानि की एरिथमिया के इलाज क लिए किया जाता है यह migraine भविश्य में दिल के दोरे और stroke को रोकने में मदद करता है बीटा बेस्ट XL XL 50 टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है डोज और frequency इस बात पर निर्भर करेंगे कि आप इसे किसलिए ले रही है और आपकी condition कित लग सकते हैं और आपको इसे उम्र भर भी लेना पड़ सकता है अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं तो भी इसे लेते रहना जरूरी है घाई ब्लड प्रेश वाले अधिकांच लोगों में कोई लक्षन दिखाई नहीं देता है लेकिन अगर आप इसे लेना बंद कर दे होते हैं तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है बीटा बेस्ट एकसल एकसल पचास टैबलेट के मुख्य साइड इफेक्ट थकान सिर्ध दर्द धीमी हिदे गती चक्कर आना और मिचली आना हैं ये आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं इसके कारण कुछ लोगों में सास फूलने और ब्लड प्रेश कम होने जैसी समस्याइं आ सकती हैं साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवता दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें इसे लेने से पहले अगर आपको लिवसंबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं धो सकता है कि यह धीमी हिर्दै गती, सकुलेशन की गंभीर समस्याओं, गंभीर हॉट फेलियर या लो ब्लड प्रेश से प्रभा से बात करनी चाहिए यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह धवा ठीक से काम कर रही है आपको अपना ब्लड प्रेशन नियमित रूप से चेक करना चाहिए शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्य अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद